अंचल में जून में केवल 164 दश्र मलव 6 मिलिमीटर बारिश हुई है मुरग नक्षत्र में किसानों ने धान की नरसरी लगाई थी तेज धूप वा गर्मी के कारण सूखने की कगार पर है जूप गावों में धान के नरसरी को वन्य प्राणियों ने नश्ट कर दिया है अब किसानों पर दोबारा धान गुआई करने की नौबत आई है शेत्र के गनेशपूर पवनार खारी, येदर बूची, गोबर वाही, हेटी टोला, सुन्दर टोला, सीता सावंगी, खंदाल गुढरी, धामनिवाडा, सौधिपूर, संपूर्न गाव, 52 सीचाई से वन्चीत है शेत्र में सबसे बड़ा गाव चिकला है, वहाँ पर भी 52 सीचाई ट्रकल्प का लाब संपूर्न खेतों को नहीं मिल पाता है, बारिश की कमी से किसान असिंचीत हो गए है संपूर्न गाव, आदिवासी बहु संख्या के गाव है, किसी भी गावों के तालावों में पानी नहीं भरा है, कई गावों में तालावों और नहरों की हालत बेहत खराब है भाजपानेता, पंचायत समीति तुमसर के सदस्य बालकृष्न गाडवे ने सरकार से इस और ध्याद देकर किसानों की सहायता करने की अपील की है के लिए हमसे जुड़े रहे